हाय एवरीवन, अब हम लोग Jira के अंदर इशू वर्कफ्लो के बारे में बात करेंगे और पहला क्वेश्चन आप मेरे से ये पूछ सकते हो कि वर्कफ्लो फॉर इश्यूज होता क्या है, इसका क्या मतलब है। उसके बाद में मैं आपको ये बताऊँ कि डिफ़ॉल्ट वर्कफ्लो स्टेटस कौन से कौन से होते हैं हमारे पास, और अगर आपको वर्कफ्लो के अंदर कुछ एडिशनल स्टेटस को ऐड करना पड़ जाए, कुछ एडिशनल ऑप्शंस ऐड करने पड़ जाए, तो वो कैसे कर सकते हो, और वर्कफ्लो के अंदर रूल्स क्या होते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। ऑल राइट, सो पहले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं कि इश्यूज के लिए वर्कफ्लो होता क्या है। देखो इश्यूज आपको पता है कि जब भी हम लोग Jira के अंदर कोई भी आइटम क्रिएट करते हैं, चाहे वो स्टोरी हो, बग हो, टास्क हो, एपिक हो, उसको हम लोग बोलते हैं कि ये इशू क्रिएट हो गया हमारा, इशू हम लोगों ने बना लिया, ठीक है। अब उसका वर्कफ्लो क्या होता है कि सबसे पहले वो टू डू के अंदर रहता है, फिर वो इन प्रोग्रेस के अंदर आता है, फिर वो डन के अंदर आता है, राइट। और इसको हम लोग क्या बोलते हैं कि ये हमारे एक कोई भी इशू का स्टार्ट से लेके एंड तक का कंप्लीट वर्क फ्लो बन गया, राइट। इसको हम लोग वर्क फ्लो बोलते हैं। बट बहुत बार ऐसा होता है कि इश्यूज के अंदर ना इन तीन, ये तीन हमारे डिफॉल्ट स्टेटस होते हैं, to do, in progress and done. इनके अलावा हमें कुछ और ऑप्शंस की भी जरूरत पड़ जाती है। अब मान लो एक स्टोरी किसी ने क्रिएट करी, डेवलपर ने काम करने से पहले उसका स्टेटस था टू डू, पहला वर्कफ्लो ये था, सेकंड था इन प्रोग्रेस, थर्ड फ्लो के अंदर उसका ऑप्शन आया डन। अब डन के बाद में टेस्टिंग उसके ऊपर हो रही है, तो ये कौन बताया कि इसके अंदर टेस्टिंग भी हो रही है। डेवलपर काम कर रहा था तो ये तो उसने बता दिया कि भाई काम चल रहा है इसके ऊपर, इन प्रोग्रेस है, टेस्टिंग चल रही है। मान लो आप उसके लिए भी एक स्टेटस ऐड करना चाहो, यहाँ पे कैसे ऐड करोगे, जस्ट क्लिक के ऊपर ऐड करके, और भी डिटेल में आपको बताऊंगा। और टेस्टिंग के बाद अगर टेस्टर को कोई बग नहीं मिला तो कैसे पता चलेगा कि इसके अंदर अब कोई भी बग नहीं है। अब वहां पे एक और स्टेटस भी हो सकता है, जैसे कि क्लोज, ये स्टोरी हमारी क्लोज हो चुकी है, ये कंप्लीटली टेस्ट भी हो चुकी है, ये अच्छे से काम भी कर रही है। या फिर यहाँ पे एक रीओपन का स्टेटस भी हो सकता है कि यहाँ पे कुछ इशू है इसके अंदर, राइट, इसके अंदर कुछ बग्स हैं, राइट। तो इन तीन डिफॉल्ट स्टेटस के अलावा हम लोग वर्कफ्लो के अंदर और स्टेटस भी ऐड कर सकते हैं। सिनेरियोज मैंने आपको बता दिए, कूल, ठीक है। अब कैसे करने ये मैं आपको बताता हूँ। देखो दो तरीके होते हैं। पहली चीज, आप डायरेक्टली यहाँ पे क्लिक करो इस तरीके से और कुछ भी आप लगा सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे एक ऐड कर देता हूँ टेस्टिंग, कि यहाँ पे अब टेस्टिंग चल रही है, ठीक है। अब एक और स्टेटस क्रिएट कर दिया आपने। पहला हमारे पास क्या था, आप यहाँ से देख सकते हो to do, in progress, done. अब मान लो जो हमारी एक ये स्टोरी है ना, आ, कौन सी स्टोरी है ये, make login form and apply validation. अब डन के बाद में मान लो टेस्ट जो डेवलपर था उसने बोला अब डन हो गई मेरी साइड से। अब क्यूए आता है कि मैं इसके ऊपर टेस्टिंग करूंगा और यहाँ पे स्टेटस डाल देता है टेस्टिंग। अब इसका मतलब हो गया टेस्टिंग, ये भी अच्छी बात है। बट टेस्टिंग के बाद वो और क्या स्टेटस और ऐड कर सकता है, ये तो हम लोगों ने ऐड कर दिया। अब हो सकता है कि उसको क्लोज करनी हो स्टोरी, तो उसके लिए कोई स्टेटस होना चाहिए। अब वो भी हम लोग यहाँ से ऐड कर सकते हैं। जैसे हम लोगों ने टेस्टिंग ऐड करा, सो इसी तरीके से हम लोग एक और स्टेटस भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करके मैं यहाँ पे डाल देता हूँ क्लोज, ठीक है, मैंने इसको क्लोज कर दिया। तो अब क्या होगा, जैसे मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ यहाँ पे, अब टेस्टिंग के बाद में जब टेस्टर ने देखा ठीक है भाई टेस्टिंग इसकी हो चुकी है, अब मैं कर देता हूँ इसको क्लोज यहाँ पे, और उसने यहाँ पे इसको क्लोज कर दिया, ठीक है, सही है, कोई दिक्कत नहीं है। बट एक तो तरीका यहाँ से होता है कि आप लोग डायरेक्टली यहाँ से स्टेटस ऐड कर सकते हो, बट इसमें कुछ और भी चीज़ें, अगर कुछ एडवांस लेवल में चीज़ें करनी है तो वो कैसे कर सकते हो, मैं आपको अभी बताता हूँ। इसको मैं अभी के लिए डिलीट कर दे रहा हूँ यहाँ से स्टेटस को, यहाँ पे मैंने डिलीट करा डन को और सॉरी टेस्टिंग को, और मैं क्लोज को भी एक बार के लिए डिलीट कर देता हूँ। जब मैं क्लोज को करूँगा तो जो इसके अंदर ये वाला जो स्टोरी पड़ी है ना, वो अपने आप उठ के डन के अंदर आ जाएगी, या फिर आप इसको यहाँ पे इस तरीके से कर सकते हो। मैं क्या करता हूँ, इसको डिलीट करता हूँ, ये अपने आप डन में आ जाएगी, आप खुद से देख लेना। जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो अभी आप देख सकते हो जो स्टोरी थी वो डन के अंदर आ गई है, ठीक है। सो एक तो मैंने यहाँ से बताया था। अब दूसरा तरीका क्या है, आप डायरेक्टली जाओ यहाँ से प्रोजेक्ट के अंदर, प्रोजेक्ट की सेटिंग के अंदर, यहाँ पे आपको मिलेंगे इशू टाइप। इशू टाइप के अंदर आप जाओगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा एडिट वर्कफ्लो, यहाँ पे क्लिक कर लो और यहाँ पे आपको मिलेगी एडवांस ऑप्शंस, जैसे कि डन कर रखा है आप लोगों ने, ठीक है। डन के बाद एक और चीज आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। डन के बाद मैं यहाँ पे कर देता हूँ लेट से टेस्टिंग, ठीक है, टेस्टिंग कर दूँ, टेस्टिंग पे क्लिक करा और कर दिया मैंने यहाँ पे ऐड, ठीक है। अच्छा, इसने क्या बोला, testing is already an option in in progress status, ठीक है, इन प्रोग्रेस के अंदर है। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, टेस्टिंग का कुछ और चेंज कर देता हूँ, क्यूए टेस्टिंग कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, क्यूए टेस्टिंग, ठीक है। अब मैं इसको ऐड कर सकता हूँ, यहाँ पे मैंने ऐड करा, देखो एक और ऑप्शन बन गया मेरे पास। और जैसे आप यहाँ पे आओगे, इसको रिफ्रेश करोगे तो अभी इसका यहाँ पे स्टेटस डन है, तो आपको यहाँ पे और स्टेटस नहीं मिला। रीज़न बीइंग इसको मैंने अब तक अपडेट नहीं करा, इसको मैं अपडेट कर देता हूँ। अपडेट करते टाइम पूछेगा कि जो आपने ये क्यूए टेस्टिंग लगाया है, ये बग, एपिक, जो आपने कस्टम बना रखा है, रिसर्च डेवलपमेंट, स्टोरी, सब टास्क टास्क सबके लिए करना है, किसी एक के लिए करना है। अगर किसी एक के लिए करना है, दो के लिए करना है, तो उनको रख के बाकी सबको हटा दूंगा, अदरवाइज मैं सेव एंड कंटिन्यू कर दूंगा। सेव एंड कंटिन्यू करूंगा, उसके बाद में क्या हुआ, इसके बारे में कुछ कुछ और बोलेगा, बट यहाँ पे आप इसको क्लोज कर सकते हो स्पेस दबा के, ठीक है, स्पेक दबा के, और इसको रिफ्रेश कर लो। स्पेक दबाने के बाद में यहाँ पे आपको देखो क्यूए टेस्टिंग का ऑप्शन भी मिल गया है यहाँ पे। ऑल राइट, अच्छा अब हम लोग यहाँ पे आते हैं फिर से इसमें कुछ एडिट करने के लिए। वर्कफ्लो के ऊपर मैं खुद से जाता हूँ अगेन, यहाँ पे था क्यूए टेस्टिंग। मैं चाहता हूँ, देखो अब क्या है कि जो हम लोग बग क्रिएट करेंगे ना, अब मान लो कोई टू डू के अंदर बग है, ठीक है, टू डू से डायरेक्टली अभी टू डू के अंदर है, राइट। अब टू डू के अंदर से आप डायरेक्टली इसको कर दो क्यूए टेस्टिंग के अंदर, बट हम इसके ऊपर एक रूल लगाना चाहते हैं कि क्यूए टेस्टिंग के अंदर वो तभी जा पाएगा अगर वो डन हो चुका है तो, ठीक है। मैं बोर्ड के ऊपर जाता हूँ, क्यूए टेस्टिंग के ऊपर तो, तभी कोई तभी आना चाहिए ना जब वो पहले डन हो चुका है। अगर वो डायरेक्टली इन प्रोग्रेस में है तो उसका स्टेटस डायरेक्टली टेस्टिंग के अंदर चेंज नहीं होना चाहिए। ये हम लोग रूल ऐड कर सकते हैं। वो कैसे, मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पे आओ टेस्टिंग के अंदर और यहाँ पे रूलर लिखो कि मैं एक रूल ऐड कर रहा हूँ। अब रूल के ऊपर यहाँ पे लिखो रिस्ट्रिक्ट ट्रांजेक्शन, कि एक रूल से दूसरे ऊपर जाने के लिए ट्रांजेक्शन। अब इसने तीन चार चीजें बोली, रिस्ट्रिक्ट हु कैन मूव, कि कौन मूव कर सकता है, restricting when an issue can be through a specific status. इसके ऊपर जाओ सेकंड वाले के ऊपर कि कब मूव कर सकते हैं हम लोग, यहाँ पे करो। अब इसके लिए मैं ट्रांजेक्शन करता हूँ <clears throat> क्यूए के लिए, क्यूए टेस्टिंग के लिए, ठीक है। अब ये कब होना चाहिए, जब ये इन डन हो जाएगा ना उसके बाद ही होना चाहिए, ठीक है। अब मैं इसको कर देता हूँ डन, इस तरीके से डन कर दिया। और अब देखो यहाँ पे एक अलग से कुछ बन के आ गया। अब जैसे इसका, इसके बनने का मतलब क्या है, अगर आप इस पर क्लिक करके देखोगे तो ये बोलेगा कि भाई इशू अगर डन होगा ना उसके बाद ही आप इसको क्यूए टेस्टिंग के अंदर ले सकते हो, अदरवाइज नहीं ले सकते हो। पुराने बग्स के ऊपर बहुत बार अप्लाई नहीं होता, उसमें कुछ ऑप्शंस होते हैं, डायरेक्टली एक न्यू वन क्रिएट करके देख लो, ठीक है। मैं यहाँ पे क्रिएट करता हूँ स्टोरी और ये मैंने डन कर दिया, अपडेट कर देता हूँ मैं इसको, ठीक है, अपडेट कर देता हूँ सबके लिए। और अब मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ प्रोफाइल एपीआई, ठीक है। स्टोरी पेज में कुछ ऐड नहीं कर रहा है, यहाँ पे लिख देता हूँ simply make profile API in backend, ऐसा कुछ लिख दिया मैंने। लेबल ऐड करना चाहो, जो भी आपको ऐड करना चाहो, स्टोरी पॉइंट्स लेट से आप टेन स्टोरी पॉइंट ऐड कर दिए, जो भी आप करना चाहो वो कर सकते हो। यहाँ पे क्रिएट करो, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्रिएट करा और यहाँ पे आ गया ये वाला। मैं बैकलॉग्स के ऊपर जाता हूँ, बैकलॉग्स के ऊपर जाने के बाद में क्रिएट प्रोफाइल एपीआई, इसको मैं स्प्रिंट में ऐड करता हूँ, राइट। जब तक स्प्रिंट में ऐड नहीं होगा तब तक तो चलेगा नहीं। मैंने इसको स्प्रिंट में ऐड करा, ठीक है। अब मैं आता हूँ यहाँ पे बोर्ड के ऊपर, मैं बोर्ड के ऊपर आता हूँ तो देखो इसके अंदर यहाँ पे प्रोफाइल एपीआई आ गई। अब मैं चाहता हूँ कि डायरेक्टली इसके ऊपर इसका स्टेटस चेंज करना, तो डायरेक्टली देखो पहले क्या था, मैं यहाँ पे कोई भी बग था तो उसके स्टेटस के अंदर से यहाँ से क्यूए भी कर सकता था, ठीक है, यहाँ पे क्यूए टेस्टिंग। बट अभी देखो इन प्रोग्रेस और डन दो के स्टेटस आ रहे हैं। सबसे पहले मैं इसको इन प्रोग्रेस करूंगा। अब जैसे मैं इन प्रोग्रेस करूंगा, अभी भी टू डू के अंदर वापस जा सकते हैं, डन कर सकते हैं। अब मैं इसके अंदर डन पे गया, जैसे मैं डन के ऊपर गया, ठीक है,
एक बार के लिए रिफ्रेश कर लेता हूँ इसको, आई थिंक ये रिफ्रेश नहीं हुआ। और अब जैसे मैं यहाँ पे डन करके देखता हूँ, यहाँ पे क्यूए टेस्टिंग का ऑप्शन आ गया है। इसको मैं यहाँ पे क्यूए टेस्टिंग ऊपर कर सकता हूँ and that's all, right. So ये होते हैं हमारे रूल्स, किस तरीके से हमें रूल ऐड करने हैं, किस तरीके से हम लोग ऑप्शंस ऐड कर सकते हैं, ऐड वर्क फ्लो के अंदर डिफ़ॉल्ट वर्क फ्लो स्टेटस क्या होते हैं, ऑप्शंस क्या होते हैं, सब कुछ आपको पता चलेगा। कुछ कन्फ्यूजन है, कुछ डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। Please don't forget to subscribe my channel, like this video and share your feedback in comment section. और ये मेरा Paytm donation नंबर है। Thank you guys, thank you so much.